हाई गाईज, वेलकम बेक तो मैं न्यू ब्लोग, तो कैसे हो आप सब लोग, आई होप, आप सब बहुत बढ़िया होगे, तो दोस्तो आज हम खिलवान में ले चल रहे हैं आपको दिल्ली की महसूर कचोडी, कहां पे यह हम आपको आगे चल के बताएंगे, तो दोस्तो जैस यह स्कूल का में एंट्री गेट है, और इस दुकान का नाम है फते चंद, फते चंद की जो फेमस कचोरी है, वो यही है, देखो गूगल पे अगर आप डाल के सर्च करोगे ना, गूगल मैप पे, तो वो यही की लोकेशन दिखाएगा, बट गूगल मैप पे एक लोकेशन लगवा के लिए, और ये ना, एकदम मस्त देखने में तो इतना मस्त लग रहा है, सब कुछ की हाँ, और एकदम इसकी जो सुगन्द आ रही है, वो इतनी परफेक्ट इतना मस्त लग रहा है, जो इसकी खुसबू है, कि क्या ही स्वाद होगा, एकदम मस्त जबड़जस्त वाला, तो जैसे जैसे हमने इसको ट्राई किया ना, एकदम मस्त, बिर्कुल इसका सुआद एकदम ओसम था, तो वही हमारे खाने के तरीके पर मज जाईए, कि हम हाद से खाय जा रहे है, कोई हमने स्पून बगएरा नहीं लिया, तो दोस्तों, हाद से खाने में जो मज़ा है, वह स्पून से खाने में कहा है, मज़ा, तो चलो आओ, मैं उता देता हूँ, अब यह जो दुकान है, यहाँ पर क्या-क्या मिलता है, देखिए, यहाँ पर आपको छोले कुल्चे मिल जाएंगे, कुल्चा रोल मिल जाएगा, और देखिए, कचोरी तो आपको मिली है, तो दोस्तों मैं आपको बता हूँ, आज मैं आया कहा है, तो मैं आया था, सिविल लाइन में सेंट जेवियर स्कूल है, उसी के पास में एक कचोरी वाला है, बड़ाई फेमस है, और बड़ी अच्छी और लाजवाब कचोरी बनाता है, और अब यह हमने उसकी कचोरी टेस्ट किया है ना, बागी में एक नंबर लगी, उसकी एडजेक्ट लोकेशन म सिविल लाइन में अंदर आजएए, सेंट जेवियर स्कूल है, उसी के जस्ट जो एंट्री गेट है ना, एंट्री गेट के बरुकुल पास में लगाता है वो, देखो एक पतेचंद जी की कचोरी है, अब मुझे यह नहीं पता कि दो शोप है, भाई हमारी इंगलिस स्कूल पर वही दिखाएगा, जो सेंट जेवियर स्कूल के पास में है ना, उसी की लोकेशन दिखाता है फतेचंद बालोगी, बट फतेचंद बालों ने एक अलग सोप है, मतलब रेडी लगा रखिया, उस पर लिख रखा है कि हमारी कोई दूसरी ब्रांच नहीं है, अब कंफर्म तो मुझे पता नहीं है, तो दोस्तो आप भी जाओ, बड़ा बढ़िया है कचोरी वाला, वहाँ पर कचोरी आपको खाने को मिल जाएगी, जो कचोरी की चांट है, और एक दो चीजे और बनाता है, वो काफी अच्छी है, सोट और वीडियो ब्लोग दोनों आपको पूरा मिल जाएगा यह, देखो दोस्तो, एक ही बात को मैं बार बार रिपीट करूँ, वो मुझे भी अच्छा नहीं लगता है, और आप भी शायद से उसमें बोर हो जाओ, तो आज का ब्लोग आपको हमारा कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताएं, एक बार, अगर कोई स